नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देश में ओमिक्रोन के तीन सौ अंठावन केस, इक्यानवे प्रतिशत ने ले ली है वैक्सीन की दोनों डोज। भारत में कोरोना वायरस के ओमिक्रोन वेरिएंट के अब तक तीन सौ अंठावन मामले सामने आ चुके हैं। अब तक जिन एक सौ तिरासी मामलों का विश्लेषण किया गया, उनमें से एक सौ इक्कीस में यह बात साफ हुई है कि इन्होंने विदेश यात्रा की थी। उक्त जानकारी स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रेस कॉन्फ्रेंस में सचिव राजेश भूषण ने दी। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से यह बताया गया कि ओमिक्रोन के एक सौ तिरासी मामलों जिनका विश्लेषण किया गया है, उनमें से इक्यानवे प्रतिशत मरीज ने टीका की दोनों खुराक ले ली है। इनमें से तीन मरीज ऐसे हैं जिन्होंने बूस्टर डोज भी ले लिया था। इन लोगों में से सत्तर प्रतिशत लोगों में किसी तरह के लक्षण नहीं दिख रहे। वहीं संक्रमित लोगों में से इकसठ प्रतिशत पुरुष हैं। मौसम विभाग ने न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने की उम्मीद जताई है। बता दें 25 व 26 दिसंबर को सुबह में कोहरा या धुंध रहेगा एवं बाद में आसमान साफ रहेगा। इस तरह क्रिसमस के दिन सुबह में कोहरा या धुंध रह सकता है, इसके बाद आसमान साफ रहने की संभावना है। वहीं 27 से 30 दिसंबर तक राज्य में कहीं-कहीं हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 26 दिसंबर तक सुबह में कोहरा रहेगा। सीएम हेमंत ने राज्य के लोगों को दी क्रिसमस की बधाई। क्रिसमस की पूर्व संध्या के अवसर पर शुक्रवार को सीएम hemant Soren रांची के पुरुलिया रोड स्थित आर्च बिशप हाउस पहुंचे। यहां पहुंचकर सीएम श्री सोरेन ने सबसे पहले बालक प्रभु यीशु के दर्शन किए। इस मौके पर मुख्यमंत्री एवं आर्च बिशप फेलिक्स टोपो के साथ मिलकर केक काटा। वहीं मुख्यमंत्री ने आर्च बिशप फेलिक्स टोपो समेत राज्यवासियों को क्रिसमस की बधाई एवं शुभकामनाएं दी। इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने प्रभु यीशु से सभी लोगों के लिए अमन, चैन एवं सुख समृद्धि की कामना की। जेएसएससी में नौ सौ छप्पन पदों पर बहाली, 15 जनवरी से कर सकते हैं अप्लाई। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के तहत स्नातक स्तरीय नौ सौ छप्पन पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें इसमें सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के तीन सौ चौरासी पद, कनीय सचिवालय सहायक के 322, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के 245 पद और प्लानिंग असिस्टेंट के पाँच पदों पर नियुक्ति के लिए योग्य अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। ऑनलाइन आवेदन 15 जनवरी से जमा होगा। आवेदन करने की प्रक्रिया 14 फरवरी 2021 के मध्यरात्रि तक रहेगी।
सरना कोड के लिए आंदोलन फिर हुआ तेज। जनगणना 2021 में राज्य के आदिवासियों के लिए अलग सरना आदिवासी धर्म कोड का प्रावधान लागू करने की मांग को लेकर सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल ने गुरुवार को राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व मंत्री चंपई सोरेन कर रहे थे। प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल को ज्ञापन सौंपकर केंद्र सरकार को अनुशंसा भेजने की मांग की है। बता दें, पिछले दिनों टीएससी की बैठक में भी तय हुआ था कि सरना धर्म कोड कॉलम के लिए राज्यपाल के माध्यम से केंद्र सरकार को ज्ञापन सौंपा जाएगा। जनजातीय समेत क्षेत्रीय भाषाओं की मांगी गई सूची। झारखंड में जिलावार नियुक्ति में मगही, भोजपुरी और अंगिका भाषा भी शामिल है। बता दें, राज्य सरकार ने जिला स्तरीय पदों के लिए जनजातीय सहित क्षेत्रीय भाषाओं की सूची जारी कर दी है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा मैट्रिक तथा इंटरमीडिएट स्तर पर ली जाने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए कार्मिक विभाग ने संशोधित नियमावली का गठन किया था। नियमावली के पत्र टू में चिन्हित क्षेत्रीय जनजातीय भाषा में जिला स्तरीय पदों के लिए जिलावार चिन्हित क्षेत्रीय जनजातीय भाषाओं की सूची कार्मिक विभाग द्वारा अलग से दी जानी थी। इसके आलोक में विचार करने के बाद आयोग ने जिला स्तरीय पदों के लिए क्षेत्रीय व जनजातीय भाषाओं को जिलावार चिन्हित किया है। बता दें, जनजातीय भाषा में संथाली, कुड़ू, खड़िया, मुंडारी, हो, असुर, बिरजिया, बिरहोरी, भूमिज, मालतो व क्षेत्रीय भाषा में नागपुरी, पंचपरगनिया, बंगला, अंगिका, कुरमाली, मगही, उड़िया, खोटा, भोजपुरी भाषा शामिल है। आदिवासी जमीन में अवैध हस्तांतरण का पता लगाएगी झारखंड सरकार। राज्य सरकार 1932 से 2021 तक की अवधि में आदिवासियों की जमीन के अवैध हस्तांतरण का पता लगाएगी। इसके लिए भू राजस्व विभाग ने सभी आयुक्तों व उपायुक्तों को पत्र लिखकर सीएनटी एसपीटी एक्ट के प्रावधान के आलोक में चौदह बिंदुओं पर रिपोर्ट मांगी है। बता दें, रिपोर्ट के सहारे सरकार यह जानना चाहती है कि वर्ष 1832 में आदिवासियों के पास कुल कितनी जमीन थी, अब कितनी जमीन है। पत्र में लिखा गया है कि सीएनटी एक्ट 1908 की धारा बहत्तर के तहत 1932 से उन्नीस तक की अवधि में आदिवासियों की कितनी जमीन का सरेंडर व सेटलमेंट हुआ है। धारा तिहत्तर के तहत कितने आदिवासी रहितों से टीनेट छोड़ दिया। कोडरमा में लगातार बढ़ रहे मामले, फिर भी कंटेनमेंट जोन नहीं। कोडरमा जिले में इन दिनों कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है। हर दिन कई संक्रमितों की पहचान हो रही है तो कोविड अनुरूप नियमों के अनुपालन को लेकर बातें भी हो रही है, पर इसके अनुपालन को लेकर सख्ती कहीं नहीं दिख रहा। बता दें, जिले में इन दिनों जिस प्रकार तेजी से मामले सामने आ रहे हैं, उनमें दो प्रमुख कारण बताए जा रहे। पहला, जिन चिन्हित इलाकों से संक्रमित की पहचान हो रही है वहां कंटेनमेंट जोन के नियमों के अनुपालन को लेकर कोई प्रशासनिक सक्रियता नहीं है। वहीं दूसरा, नए मिल रहे संक्रमित में अधिकतर होम आइसोलेशन में हैं।
रेल मंत्री से मिले अर्जुन मुंडा। केंद्रीय मंत्री सह स्थानीय सांसद अर्जुन मुंडा ने नई दिल्ली में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से मिलकर खरसावां विस समेत खूंटी लोस क्षेत्र के रेल से जुड़ी समस्याओं से अवगत कराया। इस दौरान कंडरा को रांची से जोड़ने के लिए करीब 10 साल से लंबित नई रेल लाइन परियोजना के कार्य को शुरू करने की मांग की। साथ ही कर्रा रेलवे स्टेशन को खूंटी जिला होते हुए कंडरा तक नई रेलवे लाइन का प्रस्ताव का भी आग्रह किया। बता दें, इस मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को पत्र सौंपकर कहा है कि सरायकेला खरसावां जिला से सीनी स्थित इंजीनियरिंग वर्कशॉप के आधुनिकीकरण व जीर्णोद्धार की जरूरत है। झारखंड में कोरोना के चौवालीस नए केस मिले हैं, जबकि नौ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ उनचालीस है। भारत में छह हज़ार छह सौ पचास नए केस मिले हैं, जबकि सात हज़ार इक्यावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छिहत्तर हज़ार पाँच सौ तेईस है। नक्सलियों का फरमान, गुमला लोहरदगा की सीमावर्ती जंगलों में ना घुसे ग्रामीण। गुमला लोहरदगा के सीमावर्ती जंगलों में जाने पर रोक। बता दें, यह फरमान पंद्रह दिन पहले नक्सलियों ने गुमला के बिशुनपुर और लोहरदगा जिले के पेशरार प्रखंड के सीमावर्ती गांव में जारी किया है। नक्सलियों के फरमान के बाद पंद्रह दिनों से एक दर्जन से अधिक गांव के लोग जंगल में नहीं घुस रहे। सिर्फ जंगल से गुजरने वाली रास्ता का उपयोग ग्रामीण कर रहे हैं। बता दें, जंगल में पशु चराने, बीड़ी पत्ता तोड़ने, लकड़ी चुनने, दतुअन पत्ता और बांस तोड़ने सहित अन्य वनोत्पादन के लिए जंगल में नहीं घुस रहे। लातेहार के मनिका जंगल से 25 केन बरामद। लातेहार पुलिस को शुक्रवार को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। बता दें, एसपी को मिली गुप्त सूचना पर चलाए जा रहे नक्सलियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन के दौरान जिले के मनिका थाना क्षेत्र स्थित बरवैया कला ग्राम के जंगल में सीरीज में लगे 25 केन बरामद किए गए। बता दें, बरामद किए गए केन का वजन तकरीबन 20 किलोग्राम है। इस संबंध में लातेहार एसपी अंजनी अंजन ने बताया कि सूचना मिली थी कि नक्सल संगठन जेजेएमपी के मनोहर जी, गणेश उर्फ विकास और आजाद उर्फ कल्लू उर्फ मुकेश अपने अन्य आठ दस दस्ता सदस्य करवैया एवं आसपास के क्षेत्र में किसी घटना को अंजाम देने के लिए उक्त इलाके में भ्रमणशील हैं। ओमिक्रोन को लेकर बाबा बैद्यनाथ मंदिर प्रशासन अलर्ट। नए साल में अगर आप बाबा के दरबार में हाजिरी लगाना चाहते हैं तो कोरोना वायरस की दोनों डोज लेना अनिवार्य है। बता दें, इसके बिना आपको मंदिर में प्रवेश नहीं मिलेगा। कोरोना की दोनों डोज लेने वाले को ही इकतीस दिसंबर और एक जनवरी को झारखंड के देवघर जिले के बाबा बैद्यनाथ मंदिर में प्रवेश मिलेगा।
एसडीओ सह मंदिर प्रभारी दिनेश कुमार यादव ने कहा कि ओमिक्रोन वायरस को लेकर प्रशासन सतर्क है। नए वर्ष पर हर साल देवघर के बाबा बैद्यनाथ से मंगल कामना के लिए झारखंड के विभिन्न जिलों समेत विभिन्न राज्यों से भक्तों की भारी भीड़ उमड़ती है। राजस्थान के रहने वाले दरोगा भूपेंद्र यादव की पलामू में संदेहास्पद मौत। राजस्थान के रहने वाले दरोगा भूपेंद्र सिंह यादव की झारखंड के पलामू जिले में संदेहास्पद परिस्थिति में मौत हो गई। बता दें वे नौडीहा बाजार के डगरा पिकेट पर तैनात थे। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। बताया जा रहा है कि रात में खाना खाने के बाद वे सो गए थे, लेकिन सुबह जब वे नहीं उठे तो साथियों को आशंका हुई। इसके बाद उन्हें इलाज के लिए अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। पारामेडिकल प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने 10 दिसंबर तथा 13 दिसंबर को संपन्न पारामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2021 का परिणाम तथा मेधा सूची जारी कर दी है। इसी के साथ शुक्रवार से पहली ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें, इसके तहत ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तथा सीटों व संस्थानों के विकल्प भरने का कार्य होगा। पार्षद द्वारा 6 से 15 जनवरी तक औपबंधिक रूप से सीटों का आवंटन किया जाएगा। हाई कोर्ट पहुंचा जेपीएससी आरक्षण का मामला। सातवीं जेपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने का मामला झारखंड हाईकोर्ट पहुंच गया है। बता दें, प्रार्थी कुमार संयम की ओर से अधिवक्ता अमृतांश वत्स ने पीटी परीक्षा में आरक्षण दिए जाने का दावा करते हुए हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की। उन्होंने बताया कि सातवीं जेपीएससी के विज्ञापन में प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण दिए जाने का कोई प्राविधान नहीं दिया गया। बता दें, हाल ही में प्रार्थी गुलाम सादिक के मामले में 16 जून 2021 को हाई कोर्ट की खंडपीठ ने अपने आदेश में कहा था कि झारखंड सरकार के अनुसार जेपीएससी पीटी परीक्षा में आरक्षण देने की कोई नीति है। हाई स्कूल शिक्षकों की पदोन्नति का रास्ता साफ। राज्य के सरकारी हाई स्कूल में कार्यरत सहायक शिक्षकों को 14 वर्ष बाद पदोन्नति मिलेगी। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने इसे लेकर 24 वर्ष की सेवा पूरी करने वाले तथा स्नातकोत्तर प्रशिक्षित योग्यता रखने वाले एक सौ तिरपन शिक्षकों की औपबंधिक वरीयता सूची का प्रकाशन कर दिया है। बता दें, इस पर शिक्षकों से 12 जनवरी तक आपत्तियां मांगी गई है, जिसकी समीक्षा के बाद पदोन्नति की कार्रवाई की जाएगी। माध्यमिक शिक्षा निदेशक हर्ष मंगला ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को अपने तथा प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी के कार्यालय में नोटिस बोर्ड पर इसे लगाने को कहा है, ताकि उस पर शिक्षक अपनी आपत्ति दर्ज करा सके।
जेपीएससी अभ्यर्थियों का चौरानवे दिन पोस्ट कार्ड अभियान। जेपीएससी आंदोलन झारखंड हाई कोर्ट मुख्य न्यायाधीश के नाम पोस्ट कार्ड अभियान शुरुआत रांची से किया गया, जो पूरे झारखंड में जिलावार चलाया जाएगा। बता दें, मौके पर अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो और महासचिव मनोज यादव ने कहा कि जेपीएससी पीटी परीक्षा रद्द होने तक संघर्ष जारी रहेगा। मौके पर उन्होंने यह भी कहा कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के तहत स्नातक स्तरीय नौ सौ छप्पन पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की गई है। देश भर में गूंजेगी आदिवासी संस्कृति की परंपरा। आदिवासी युवाओं को उनकी समृद्ध परंपरा और सांस्कृतिक विरासत से प्रति जन जागरूकता एवं अन्य राज्यों की परंपरा को जानने और समझने के लिए युवा कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा संचालित जनजातीय युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत शुक्रवार को गुमला जिला के उनचालीस युवक युवती राजस्थान के गुलाबी शहर जयपुर के लिए रवाना हो गए। बता दें, सीआरपीएफ और नेहरू युवा केंद्र संगठन गुमला द्वारा आयोजित जनजातीय युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत जयपुर जाने वाली टीम को एसपी तथा सीआरपीएफ 218 के कमांडेंट ने कैंप में झंडा दिखाकर रवाना किया। आयकर रिटर्न के लिए दो दिवसीय शिविर का आयोजन। आयकर विभाग रांची द्वारा दो दिवसीय आयकर रिटर्न दाखिल करने के लिए शिविर का आयोजन दिनांक 27 दिसंबर 2021 और 28 दिसंबर 2021 को आयकर सुविधा केंद्र भूतल केंद्रीय राजस्व भवन five A main road Ranchi में एक शिविर का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, यह शिविर दोनों दिन सुबह ग्यारह बजे से शाम पाँच बजे तक आयोजित किया जाएगा। इस शिविर में चार्टर्ड अकाउंटेंट और आयकर के अधिकारी उपस्थित रहेंगे। झारखंड की पाँच महिला हॉकी खिलाड़ी नेशनल कैंप में। सीनियर भारतीय महिला हॉकी टीम के राष्ट्रीय कैंप के लिए झारखंड के पाँच हॉकी खिलाड़ियों का चयन किया गया है। बता दें, कैंप 27 दिसंबर 2021 से लेकर 28 जनवरी 2022 तक बेंगलुरु में आयोजित किया गया। कैंप में पूरे देश की 60 सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी आमंत्रित किए गए हैं, जिनमें हमारे झारखंड के पाँच खिलाड़ी Olympian Nikki Pradhan, junior India team से खेल रही संगीता कुमारी, सुषमा कुमारी, पूर्व में जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम के सदस्य, गोलकीपर अल्फा क्रिकेटा और पहली बार किसी कैंप के लिए आमंत्रित की गई है। बता दें, रांची की रीमा बाखला है। झारखंड के दो हज़ार बयासी बच्चों को मिलेगा इंस्पायर अवार्ड। केंद्र सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा प्रतिवर्ष नए इनोवेशन करने वाले देश भर के विभिन्न स्कूलों के विद्यार्थियों को इंस्पायर अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। बता दें, इस वर्ष भी सत्र इक्कीस बाईस के लिए इस पुरस्कार को देने की घोषणा की गई है। झारखंड के 24 जिलों में स्थित विभिन्न स्कूलों के विद्यार्थियों द्वारा उल्लेखनीय इनोवेशन के तहत दो प्रोजेक्ट को पुरस्कार के लिए चुना गया। बता दें, पूरे राज्य में रांची सबसे ऊपरी पायदान पर है। इस जिले के विभिन्न स्कूलों के दो सौ इकसठ विद्यार्थियों को इस पुरस्कार से चुना गया है। एचईसी के कर्मचारियों की हड़ताल जारी। बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर एचईसी के कर्मचारियों का आंदोलन शुक्रवार को भी जारी रहा। बता दें, हड़ताली कर्मचारी तीनों प्लांट में उपस्थिति दर्ज कराने के बाद प्रबंधन के खिलाफ नारेबाजी की। हटिया प्रोजेक्ट वर्कर्स यूनियन के कर्मचारियों की शुक्रवार को हुई बैठक में तीन माह का वेतन एक साथ मिलने तक आंदोलन को जारी रखने का निर्णय लिया गया। झारखंड में मौसम 27 से बदलेगा। झारखंड में 27 दिसंबर से एक बार फिर से मौसम में बदलाव होगा। मौसम में बदलाव हिमालयी क्षेत्र में मजबूत हुए पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से राजस्थान में बनने वाले साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से होगा। बता दें, सोमवार से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की ओर से झारखंड के पश्चिमी क्षेत्र में पहुँचने पर सिस्टम का असर पहले दिखेगा। इसमें गुमला और डाल्टनगंज में आसमान में बादल छाने और कुछ जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। कोडरमा में 22 मरीज, संक्रमण फैलने का खतरा। कोडरमा में शुक्रवार को फिर कोरोना से संक्रमित 22 मिले हैं। बता दें, राज्य के दो जिलों कोडरमा और रांची में अचानक मरीज की संख्या में हुई बढ़ोतरी से स्वास्थ्य विभाग चिंतित है। खासकर पिछले पाँच दिनों से कोडरमा में मरीजों की संख्या में लगातार हो रहे इजाफा को स्टेट आईडीएसपी के अधिकारियों का कहना है कि संभव है कि कोडरमा से ही राज्य में संक्रमण का प्रसार हो जाए। बता दें, पिछले सप्ताह भर से जिले में कोरोना के मरीजों में जबरदस्त इजाफा हुआ है। इसमें जिलावासियों की चिंता बढ़ा दी है। 24 घंटे के अंदर जांच में 24 दिसंबर को 22 कोरोना पॉजिटिव मिले। वहीं लगातार जिले में पिछले कई दिनों से मिल रहे पॉजिटिव मरीजों से हड़कंप की स्थिति है। लोगों की चिंता एक बार फिर बढ़ा दी है। जिले में अब पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर नब्बे हो गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दे। Thank you.